पांच पावली पुलिस थाना अंतरगत पांगला देश परिस्ता में गिहूं और चावल का वैद जखीरा जब्ट किया गया है जो कोल एक हजान नौसो च्यासट किलो हैं इस मामले में लिप्त आरुपी मुहमत मिनास अंसारी अयूब अंसारी उम्र 49 साल बंगाली पंजालाल दरवासा निवासी बताया ज़ारा है इस मामले की आगे की जाच पावली पुलिस कर रही है ऐसी जानकारी वरिष्ट पुलिस निरिक शक्संजे मिहने द्वारा दी गई ह पाँच पावली पुलिस को गुप्त जानकारी मिली थी कि एक वैक्ती राशन के गेहूं और चावल को अवैत तरीके से जमा कर रखा है इसी जानकारी के आधार पुलिस ने चापामार कारवाई कर 24 बोरे यानि कुल 960 किलो गेहूं और 23 बोरे चावल यानि 1006 किलो चावल जप्त किये हैं साथी पुलिस ने इस मामले में मौहमन मिनास अंसारी आयूब अंसारी उम्र 49 साल को हिरासत में लिया है चापा गत्वा रेड केली त्या मदे आमाला त्यचा घरा मदे एकोन 24 बोरे अस्ता चोविस बोरे एकोन 960 किलो गहूं मिलागा आणि 23 प्लास्टिक चे पोते तांदुल असा एक कदर सहा किलो तांदुल मिलागा आरूपीसा नावा है महम्मद मिनास अंसारी अयूब अंस इकबाल किराना स्टोर्श बाजुला तिदी चापा गात्ला आणि तासा सगा मुद्यमाल जो आही गहू तांदुल का आमी जबतके लेला है एकोन 1097 किलो गहू तांदुल सधान्य आमी जबतके लेला है याक अरवाय मदे आमी अन्डे दाने मित्रन अधिगारी यान्नाप पना बोलोलो होता आनि तेंचास देखरे के सड़ी कारवाई करने ताले लिया है आरवपी उर्दाम गुणा दाकर केलेला है आनि आरवपी ला उद्याग मानेनियों पुर्टात हाजर करून तेसा पीसे अरगवन पुडिल तपास एपेम मुलेह करता है नेम्पावात आनि पुलिस ने कुल 1,966 कि लोग गेहूं और चावल चप्त किये हैं इस कारवाई में अन धान्य वित्रन अधिकारी की उपस्तिती में यह कारवाई की गई है ऐसी जानकारी संजे मेड़े द्वारा दी गई है कैमरे परसन अकिलेश भारत द्वाज के साथ शिती जादेश मुख बीसी एन न्यूस नागपुर